हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका टॉपिक फॉर ऑल में। पिछली वीडियो में हम लोग TGT 2021 होम साइंस का पेपर जो कर रहे थे उसमें हम लोगों ने 20 क्वेश्चंस कर लिए थे। अब आगे के हम 20 क्वेश्चंस करेंगे इस सीरीज़ में। तो हमने क्वेश्चन नंबर 20 तक जो है वो देख लिया था। क्वेश्चन नंबर 20 ये है, यहाँ तक हम लोगों ने देख लिया था। अब क्वेश्चन नंबर 21 से हम लोग देखेंगे। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर 21 है, जन्म से 30 मिनट तक की अवस्था क्या कहलाती है? ऑप्शन ए है शैशवावस्था, ऑप्शन बी है नियोनेट अवस्था, ऑप्शन सी है पार्चुनेट अवस्था, ऑप्शन डी है प्रसव काल। तो इसका सही जो आंसर होगा वो होगी, इसमें पूछा गया जन्म से 30 मिनट तक की अवस्था, तो वो होती है ऑप्शन सी पार्चुनेट की अवस्था। और 30 मिनट से लेकर के 30 दिन या कहीं कहीं 15 दिन भी लिखा होता है, उस अवस्था को कहते हैं जो कि जन्म से 30 दिन या 15 दिन भी कहीं कहीं होता है, उसको कहते हैं नियोनेट अवस्था। तो इस इसका जो आंसर है क्वेश्चन नंबर 21 का वो है ऑप्शन सी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number 22, question number 22 है, शेयरिंग किस रेशे को प्राप्त प्राप्त करने में एक चरण है? ऑप्शन ए है कपास, ऑप्शन बी है ऊन, ऑप्शन सी है जूट, ऑप्शन डी है लिनन। तो इसका सही जो आंसर होगा शेयरिंग जो है वो ऊन में की जाती है। अगला क्वेश्चन है 23, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्री प्रजनन अंगों में नहीं आता है? स्त्री प्रजनन अंगों में नहीं आता है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए वास डिफेंस या ऑप्शन बी डिम्ब ग्रंथियां, ऑप्शन सी गर्भाशय, ऑप्शन डी फैलोपियन ट्यूब। तो इसका सही जो आंसर होगा वो होगा वास डिफेंस। वास डिफेंस जो है ये पुरुषों में पाया जाता है, ये स्त्रियों का प्रजनन अंग नहीं है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number twenty four, table linen में कौन सी बुनाई होती है? ऑप्शन ए है प्लेन बुनाई, ऑप्शन बी है रिब बुनाई, ऑप्शन सी है ट्वेल बुनाई, ऑप्शन डी है वास्केट बुनाई। तो इसका सही जो आंसर होगा टेबल लिनन में जो होती है ट्वेल बुनाई होती है। टेबल लिनन में जो होती है वो ट्वेल बुनाई होती है। कुछ जगह पे इसको इस पे जो है ऑब्जेक्शन भी किया गया था जब ये क्वेश्चन किया गया था। कुछ बच्चे इसमें जो बता रहे थे वो टेबल लिनन जो है वो इसमें नहीं आती है ट्वेल बुनाई में, लेकिन ये आंसर बिल्कुल करेक्ट है कि इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ट्वेल बुनाई। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, चम्मच की आकृति के नाखून जैसे लक्षण लक्षण वाली बीमारी को कहते हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा क्वाशियोरकोर होगा, बी रक्तअल्पता होगा, सी मरास्मस होगा, डी उपयुक्त सभी होगा। तो चम्मच जैसी आकृति के जो नाखून होते हैं वो हो जाते हैं रक्त अल्पता में। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, चेचक के विषाणु का नाम क्या है? Option A Entamoeba histolytica, option B varicella zoster virus, option C Vibrio cholerae, option D Salmonella typhi. तो चेचक के जो विषाणु है उसका नाम है वेरिसेला जोस्टर वायरस। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, भोजन पकाने की खदकना यानी कि सिमरिंग विधि में तापमान होता है।
ऑप्शन ए है बयासी डिग्री सेल्सियस से लेकर निन्यानवे डिग्री सेल्सियस तक, ऑप्शन बी है बहत्तर डिग्री सेल्सियस से पिचहत्तर डिग्री सेल्सियस तक, ऑप्शन सी है पैंसठ डिग्री सेल्सियस से पिचहत्तर डिग्री सेल्सियस तक, या डी है अस्सी डिग्री सेल्सियस से लेकर पिचासी डिग्री सेल्सियस। तो इसका सही जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, बयासी डिग्री सेल्सियस से निन्यानवे डिग्री सेल्सियस तक। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, कार्य विश्राम एवं शयन के बीच उपयुक्त अनुपात क्या है? और इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन सी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, द्वितीयक रंग क्या है? द्वितीयक रंग क्या है? प्राथमिक रंगों के मिश्रण से बनाया गया रंग, या ऑप्शन बी लाल एवं पीले के मिश्रण से बनाया गया रंग, या ऑप्शन सी नीला काला सफेद के मिश्रण से बने रंग, या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा द्वितीयक रंग वो होते हैं जो प्राथमिक रंगों के मिश्रण से बनाए जाते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस। क्वेश्चन नंबर तीस है, I C M R I C M R N I N दो हज़ार बीस आर डी ए सारणी के अनुसार सामान्य आधारीय चयापचय दर पर संदर्भित भारतीय महिला एवं पुरुष का वजन निश्चित हुआ है। दो हज़ार बीस के अनुसार पुरुष और महिला का जो वजन है वो पूछा गया है। तो इसमें सही आंसर होगा ऑप्शन ऑप्शन बी, पैंसठ किलोग्राम पुरुषों के लिए है और पचपन किलोग्राम महिलाओं के लिए है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, समय मानक इकाई यानी कि T M U time measurement unit एक सेकंड का भाग होती है। ऑप्शन ए दशमलव जीरो जीरो थ्री सिक्स या ऑप्शन बी दशमलव जीरो जीरो थ्री सिक्स या ऑप्शन सी दशमलव जीरो जीरो सिक्स या ऑप्शन डी दशमलव जीरो थ्री सिक्स। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी दशमलव जीरो थ्री सिक्स। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे, थर्टी टू पे, सॉरी, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, लंबे रेशों को कहा जाता है। Option A staple, option B spun yarn, option C filament या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा लंबे रेशों को फिलामेंट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण में उपस्थित आवश्यक तत्वों का असंतुलन कहलाता है। तो ऑप्शन ए है प्रदूषण, ऑप्शन बी है रासायनिक प्रदूषण, ऑप्शन सी है सारे सांस्कृतिक प्रदूषण, ऑप्शन डी है भौतिक प्रदूषण। तो पर्यावरण में जो उपस्थित आवश्यक तत्व हैं उनके असंतुलन के कारण क्या होता है? ऑप्शन ए प्रदूषण। अगला क्वेश्चन है थर्टी फोर, परिधानों में रफल्ड कॉलर प्राय किस आकार के गले में लगाए जाते हैं? ऑप्शन ए आयताकार में, ऑप्शन बी वी आकार, ऑप्शन सी यू आकार में या ऑप्शन डी गोलाकार। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी गोलाकार। अगला क्वेश्चन है थर्टी फाइव, ग्रामीण महिलाओं में साक्षरता की दर में वृद्धि हेतु कौन सी योजना है? तो ऑप्शन ए कस्तूरबा गांधी शिक्षा योजना, मातृ सुरक्षा योजना, ऑप्शन सी राजीव गांधी किशोरी योजना और ऑप्शन डी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना। तो इसमें लिखा है ग्रामीण महिलाओं में साक्षरता की दर में वृद्धि के लिए जो योजना है वह है कस्तूरबा गांधी शिक्षा योजना।
अगला क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, शिशु मृत्यु दर की गणना की जाती है। ऑप्शन ए जन्म लेने वाले प्रति सौ शिशुओं के आधार पर, ऑप्शन बी जन्म लेने वाले प्रति एक हज़ार शिशुओं के आधार पर, ऑप्शन सी विभिन्न रोगों के संक्रमण के आधार पर, या ऑप्शन डी जन्म एवं मृत्यु संख्या के अंतर के आधार पर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो जन्म ऑप्शन बी होगा, जन्म लेने वाले प्रति एक हज़ार शिशुओं के आधार पर मृत्यु दर की गणना की जाती है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, question number thirty seven. Question number thirty seven है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रसार शिक्षण का चरण नहीं है? ऑप्शन ए ध्यान आकर्षण, ऑप्शन बी अभिरुचि, ऑप्शन डी ध्यान विकर्षण या ऑप्शन डी संतुष्टि। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ध्यान विकर्षण। अगला क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight है, प्रथम चार सप्ताह में होने वाली शिशु मृत्यु का कारण है। नंबर ए है श्वासावरोध, ऑप्शन बी है जन्मजात असमानताएं, ऑप्शन सी है संक्रमण या ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, मलमल कपड़े के एक टुकड़े के धागों की संख्या यदि चौंसठ गुणा साठ है तो कहलाएगी, तो क्या कहलाएगी? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर होगा ऑप्शन ए खराब संतुलन, ऑप्शन बी अच्छा संतुलन, ऑप्शन सी कमजोर संतुलन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जो आंसर होगा वो होगा अच्छा संतुलन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, ऊर्जा मापने की अंतर्राष्ट्रीय इकाई है। Option A joule, option B kilo calorie, option C kilo joule या ऑप्शन डी कैलोरी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा जूल। ये हो गए आपके बीस क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस TGT होम साइंस पेपर के। अब आगे के जो ट्वेंटी क्वेश्चन है वो हम अगली सीरीज में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.